मैं अभी शिक्षा हासिल कर रही थी कि पिताजी का स्वर्गवास हो गया। ये कभी सोचा भी नहीं था कि नौकरी करनी पड़ेगी। बड़ी मुश्किल से एक छोटी सी फैक्ट्री में नौकरी मिल पाई। ईश्वर का धन्यवाद किया कि मैं माँ और छोटे बहन भाइयों का पेट पालने के काबिल हो गई थी। पहले कभी घर से कदम ना निकाला था। स्कूल से घर और घर से स्कूल, बस एक ही रास्ता जानती थी। सुबह शाम पूजा पाठ करती और अपने बहन भाइयों के साथ खुश रहती थी। अजनबी लोगों से वास्ता पड़ा था और ना बाहर के माहौल की खबर थी। नौकरी की तो ज़माने की खबर हो गई। पहले पहल बहुत घबराई। कोई गुस्से से आवाज़ देता तो रोने लगती, कोई घूरता तो आंसू निकल आते। जिंदगी में कदम कदम पर कांटे नजर आने लगे। साथ ही लड़कियां समझाती थी कि हिम्मत से काम लो, यहाँ ऐसा ही होता है। कुछ दिनों के बाद माहौल में रच बस जाओगी, तब ये बातें इतनी बुरी नहीं लगेगी। विश्वास हो जाएगा तो जीना सीख जाओगी। फैक्ट्री के मालिक को मेरी शिकायतें पहुंचने लगी कि एक लड़की नई नई आई है जो बात बात पर रोती है और खुद का जी तोड़कर बैठ जाती है, उससे वर्कर भी डिस्टर्ब होते हैं। फैक्ट्री के मालिक ने मुझे बुलवाया। जब उसके ऑफिस पहुंची तो अपने एयर कंडीशनर कमरे में अकेला बैठा था। उसने फ़ोन का रिसीवर कान से लगा रखा था। मैं खामोशी से उसके सामने वाली कुर्सी पर बैठ गई। कुछ देर वो फ़ोन पर बात करता रहा। जब बातें ख़त्म कर ली तो मेरी तरफ हुआ। गोरी तुम ही हो? उसने पूछा। जी, मैंने सादगी से जवाब दिया। उसने और कुछ ना कहा और कल दोबारा इसी वक्त आने की चेतावनी दी। मैं सोच में पड़ गई, राम जाने कल क्यों बुलाया है। नौकरी मेरी मजबूरी थी जिसे किसी भी कीमत पर मैं खोना नहीं चाहती थी। रात भर इसी फिक्र में गुजरी। अगले रोज तय किए गए वक्त पर उसके ऑफिस पहुंच गई। उसने खुशी से कुर्सी पर बैठने को कहा और अगली बात जो कही उसे सुनकर मैं परेशान हो गई। कहने लगा, क्या तुम मुझसे दोस्ती करोगी? मैं हैरान हो गई और कोई जवाब समझ में ना आया। तो थोड़ा रुकने के बाद फिर उसने अपनी बात दोबारा दोहराई। मेरे मुंह से निकल गया कि क्या आपकी पत्नी नहीं है? बोला, हाँ थी, मगर अब हमारी तलाक हो चुकी है। मैंने वजह जानना चाही तो बोला, वो मेरे माँ बाप के साथ बहुत भद्दा व्यवहार करती थी, इसलिए उससे तलाक करवानी पड़ी। ये जानकर मुझे बुरा तो लगा था, मगर इस बात पर खामोश रही। कुछ देर खामोश रहने के बाद मैंने कहा कि मैं दोस्ती की बिल्कुल भी ख्वाहिशमंद नहीं हूँ, सिर्फ एक बात जानती हूँ, कि अगर किसी को कोई पसंद हो तो फिर उसे उससे शादी कर लेनी चाहिए। यही दोस्ती का असल मतलब है। अगर आपको ये बात स्वीकार है तो मैं आपसे दोस्ती करने को भी तैयार हूँ। वो बोला, मुझे स्वीकार है। मैंने उसके कसम खाने से उस पर विश्वास कर लिया। उसने भी मुझसे वादा किया कि जब तक मुझसे शादी ना करेगा मेरे दामन पर दाग नहीं लगने देगा और बिल्कुल भी बुरी नज़र से नहीं देखेगा। वक्त गुजरने लगा, हम मिलते जुलते और शहर को जाते। मैं उसके साथ गाड़ी में घूमती फिरती। अब मेरी निगाहों में नई जिंदगी के ख्वाब बस गए थे। तभी हर रोज़ पूछती थी, आप मुझसे शादी कब कर रहे हैं? बहुत जल्द, बस जरा कुछ कारोबारी उलझने समेट लूँ। वो ये जवाब देता था और जब मैं ना जाती तो मुझे बुलावा भेजता। जब छः माह इस तरह गुजर गए तो मेरे दिल में तरह तरह के शक घर करने लगे। मुझे डर था कि फैक्ट्री में मेरे साथ काम करने वाले लोग मुझे कोई आवारा लड़की ना समझ ले। तभी मैं राजेश साहब से मिलने से कतराने लगी। जब एक हफ्ते तक न मिली तो उसने मुझे बुलावा भेजा। जी राजी न था कि जाऊं, मगर उसकी नाराज़गी का ख्याल करके चली गई। वो समझ चुका था कि मैं क्यों मिलने से परहेज कर रही हूँ। देखते ही उसने कहा, गोरी थोड़ा इंतज़ार करो, मैंने पंडित जी से बात कर ली है, हम शादी धार्मिक तरीके से करेंगे। तुम्हें मैं कोर्ट में ले जाकर रुसवा नहीं करना चाहता, उसमें मेरी भी बदनामी होगी। जैसे आपकी मर्जी, लेकिन एक बार अगर आप मेरे घर जाकर मेरी मम्मी से रिश्ता मांग लेते तो अच्छा था। उसने तसल्ली दी, फिक्र ना करो, मैं उनके पास भी जाऊंगा। उस दिन उसके मुंह से इस तरह की बातें सुनकर मैं रोने लगी। फिर उसने कहा कि मैं तो तुमको आजमा रहा था और तुम रोने बैठ गई। इस वाक़े के बाद मैं कई दिनों तक उनसे ना मिली। फिर आखिर हमारी सुलह हो गई। मैं काम से फारिग होने के बाद शाम के वक्त उसके साथ घूमने फिरने जाने लगी। हर रोज़ यही बात कहते, जल्दी शादी कर लूँगा, बस थोड़ा सा और इंतज़ार कर लो। एक दिन की बात है, जब मैं उनके ऑफिस गई तो वो ऑफिस में मौजूद न था। थोड़ी देर बाद एक और लड़की कमरे में आ गई। ये मीनू थी, उसकी मंगेतर। वो मुझसे घुल मिलकर बातें करने लगी। बातों बातों में उसने मुझे कुरेदा और मेरा लगाव संजय की तरफ पाया तो रोने लगी। मैंने रोने की वजह पूछी तो मीनू ने कहा, संजय ने मुझे भी इसी तरह बेवकूफ़ बनाया है, यूं ही शादी का चक्कर दिया हुआ है। काफ़ी दिनों तक विश्वास दिलाकर रखा। जब पूरी तरह उन पर भरोसा करने लगी तो उन्होंने एक दिन मेरे भरोसे को ठेस पहुंचाई। उसके बाद से मुझसे सुलह करके शादी के वादे कस्में करते आ रहे हैं, लेकिन पता नहीं क्यों अब तो मिलने से भी कतराने लगे हैं। मेरी मानो अभी भी वक्त हाथ से नहीं गया, तुम्हारा कुछ नहीं बिगड़ा, होशियार हो जाओ। ये यूं ही जाल में फंसाता है, यही इसका काम है। मीनू की बातें सुनकर मुझे बहुत दुख हुआ। अभी हम ये बात कर ही रहे थे कि संजय साहब आ गए।
मीनू को मेरे पास देखकर वो जैसे सक पका गए। रूखे मिजाज से मीनू से बोले, मीनू, मैंने तुमसे फ़ोन पर कह दिया था कि आज मुझे ज़रूरी काम है, फिर तुम यहाँ कैसे आ गई? बस यूं ही आ गई। वो बोली, अब तो आप मिलने से भी रहे, पहले तो एक मिनट की देरी भी आपको गवारा न थी, अब आप हमेशा यही कह देते हो कि काम का प्रेशर बहुत ज़्यादा है। खैर, मुझे ज़रूरी काम है, ये कहकर वो उदास सी होकर वापस चली गई। मीनू चली गई तो मुझसे पूछा, क्या कह रही थी ये? मैंने कहा, कुछ नहीं, बस इधर उधर की हाँक रही थी। उन्होंने मुझे तब कहा कि ये मुझसे जलती है, इसकी बातों में ना आना। मैंने कहा कि आप बेफिक्र रहें। घर आकर मैंने बहुत सोचा तो अपने आप को बहुत बड़े जाल में फंसते पाया। तभी मुझे ख्याल आया, मर्द औरत को धोखा दे सकता है, लेकिन औरत औरत को ऐसे मामलात में धोखा नहीं दे सकती, बल्कि वो तो ऐसे मर्द का पर्दाफाश कर देती है। मीनू के चेहरे पर दुख की लकीरें साफ पढ़ी जा सकती थी। सच उसकी आंखों से झांक रहा था। वो आंखें जो आंसुओं से नम थी। मेरे दिल ने गवाही दी, वो झूठ नहीं बोल रही थी। बहुत गौर करने के बाद मैंने मीनू के नाम एक लेटर लिखा, जिसमें लिखा था, मीनू बहन, क्या आप मुझे इस बात की इजाज़त देंगी कि मैं आपकी मोहब्बत यानी संजय की पत्नी बन जाऊं? ये मेरी आखिरी और कामयाब चाल थी। लेकिन मीनू ने जब लेटर पढ़ा तो हड़बड़ा उठी। वो तुरंत संजय के ऑफिस पहुंच गई और संजय को खूब बुरा भला कहा और उसे कहा कि मैं तुम्हारे बच्चे की मां बनने वाली हूं और मेरे पास तुम्हारी रंगीन रातों की वीडियो भी मौजूद है। भगवान जाने ये बात सच थी या झूठ, लेकिन मेरी चाल काम कर चुकी थी। संजय ने मुझे उसी दिन कहलवा दिया कि मैंने तुमको नौकरी से बर्खास्त कर दिया है, अब मेरे ऑफिस आने और मुझसे मिलने की कोई ज़रूरत नहीं। आइंदा मुझसे फ़ोन भी ना करना। मैं ऐसी वैसी राह चलती आवारा लड़कियों को मुंह लगाना पसंद नहीं करता जो शादी से पहले गैर मर्दों से दोस्ती रखती है। मेरी सहेली उमा, जो मेरे साथ काम करती थी, मुझको उनकी ये सारी बात सुनाकर चली गई और मैं सख्ते में पड़ गई। अब ये बात अच्छी तरह मेरी समझ में आ गई कि संजय मेरे साथ शादी नहीं करना चाहता था, वो तो सिर्फ अपनी रातें रंगीन करना चाहता था। अगर मुझसे मोहब्बत होती तो मुझको राह चलती आवारा ना कहता। खैर, मैंने ईश्वर का धन्यवाद किया कि मुझे वक्त से पहले होश आ गया। आज वो एक मुझे आवारा कह रहा था, कल अगर रुसवा हो जाती तो सारा ज़माना मुझे आवारा कहता, तब मेरी माँ का क्या बनता और छोटी बेकसूर बहनों पर भी ज़माने की उंगलियां उठती। तब क्या मेरी खोई हुई इज्जत वापस मिल जाती? मैट्रिक पास भी न थी, कोई दूसरी नौकरी क्या मिलती। मेरी माँ अच्छी सिलाई जानती थी, उन्होंने सिलाई कढ़ाई में डिप्लोमा किया हुआ था। मुझे भी जूं तूं करके एक साल का कोर्स कराया और जब मैंने डिप्लोमा हासिल कर लिया तो एक जगह मुझे नौकरी मिल गई।
उसी तरह मैंने अपनी विधवा माँ के साथ मिलकर सालों तक छोटे बहन भाइयों की देख रेख की। आखिर में एक अच्छे घराने से रिश्ता आ गया और मैं अपने घर की हो गई। आज भी जब वो बीते हुए दिन याद करती हूँ तो बहुत डर जाती हूँ कि मैं कम उम्री में एक बड़ी रुसवाई से बच गई, वरना जाने मेरी बर्बादी के साथ मेरे कुनबे का क्या होता। छोटी बहनों को मेरी गलतियों की कैसी भयानक सज़ा काटनी पड़ती और विधवा शरीफ माँ तो फिर जैसे जीते जी मर जाती। सच है, ये ज़माना बुरी जगह है और कम उम्र लड़कियों के लिए जिनके सर पर किसी छोटे बड़े का साया ना हो, उनके लिए तो नर्क है। ये दुनिया एक ऐसी शिकारगाह है कि जहां हर तरफ होश में होते हुए भी हवस परस्त निगाहें हर वक्त ताक में रहती है। भेड़िए शिकार करने को घूमते रहते हैं। ऐसे में एक गरीब लड़की को कदम कदम पर लड़ना पड़ता है और अपनी इज्जत खुद बचानी होती है, अपनी रक्षा करनी पड़ती है। अगर लड़की अच्छी हो तो फिर वो यकीनन उन हजारों शिकारियों से बच जाती है, क्योंकि ईश्वर अच्छे लोगों की आप ही हिफाजत करता है। लेकिन शर्त ये है कि उनके इरादे नेक हों। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की किसी की ज़िंदगी पर बीती हुई सच्ची कहानी। उम्मीद करते हैं कि आपको भी इससे कुछ सीख हासिल हुई होगी। आपकी इस कहानी के बारे में क्या राय है, कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबाकर ऑल पर सेट कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंचे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।